नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आजकल हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ज्योग्राफी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बार बार जो क्या है एग्जाम में रिपीट होता रहता है, खासतौर से UGC-NET-SET एग्जाम की अगर बात की जाए। दोस्तों, लास्ट जो वीडियो पे हमने बात की थी वो की थी जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड और क्लाइमेटोलॉजी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उस पर हमने क्या है प्रकाश डाला था। आज जो है मैं वो आपको क्या है ओशनोग्राफी से रिलेटेड, समुद्र विज्ञान जिसको हिंदी में बोलते हैं, उससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो क्या है वो आपको बताऊँगा। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंत तक बने रहे और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आपके यूट्यूब चैनल पर मिल सके। तो देखिए, सबसे पहला जो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है समुद्री जल का औसत लवणता जो है कितनी है। कईयों बार जो क्या है ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो वो जो है वो थर्टी फाइव परसेंट जो है औसत लवणता है समुद्री जल की। फिर नेक्स्ट है महासागरीय उच्चावच या रिलीफ या टोपोग्राफी भी बोल सकते हैं, उसको स्थल से समुद्र की ओर क्रमबद्ध रूप से बताओ। ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगर आप लोगों ने एग्जाम दिया होगा UGC-NET का दिसंबर 2019 का, तो उसमें भी जो क्या है ये क्वेश्चन पूछा गया था कि महासागरीय जो उच्चावच है उसको क्या है क्रमबद्ध रूप से लिख लिखो, तो उसको क्या है महाद्वीपीय निगमन तट, महाद्वीपीय ढाल, वितल मैदान और महासागरीय गंभीर गर्त जो क्या है इस तरह से ये क्रमबद्ध रूप से आएंगे। सबसे पहले जब हम क्या है स्थल से क्या है समुद्र की ओर जाते हैं तो सबसे पहला जो पार्ट होगा वो महाद्वीपीय निमग्न तट का होगा, जो कि संपूर्ण जो स्थलाकृति का है वो क्या है सात पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग है। फिर उसके बाद है कौन महाद्वीपीय ढाल आता है, वो जो है अप्रोक्सीमेटली आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत है टोटल स्थलाकृतियों का। और फिर आता है वितल मैदान जो क्या है अस्सी परसेंट है इसका वो। और उसके बाद आता है ओशनिक डिप्स महासागरीय खाइयाँ जो होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है हमारे पास वो है नुकीले शीर्ष वाले जलमग्न ज्वालामुखी को क्या कहा जाता है। जलमग्न ज्वालामुखी को क्या कहा जाता है। जलमग्न जो क्या है जल के अंदर होता है, लेकिन उनका जो शीर्ष शीर्ष है वो किस तरह का होता है, इस तरह का होता है कुछ, यानी कि नुक, नुकीला होता है, आगे से पहना होता है, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है समुद्री टीला।
उसको कहा जाता है समुद्री टीला। नेक्स्ट है, सर्वाधिक गहरी खाई है। सर्वाधिक गहरी खाई कभी इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो किसी भी महासागर से रिलेटेड पूछा जाता है। तो जैसे प्रशांत महासागर की जो है वो है मोरियाना गर्त है, ग्यारह सौ तैंतीस मीटर है। फिर अटलांटिक की जो है वो प्यूर्टोरिका है, नौ हज़ार तीन सौ बानवे मीटर है। फिर हिंद महासागर की उसकी जो है वो सुंडा गर्त है, सात हज़ार दो सौ बावन मीटर है। फिर नेक्स्ट है, मछली उत्पादन हेतु सर्वाधिक भौतिक परिस्थितियाँ कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक, या इस तरह का भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर्वाधिक मछली उत्पादन किस क्षेत्र में होता है, तो उसका जो आंसर है वो है महाद्वीपीय निम्न तट, कॉन्टिनेंटल जो शेल्फ होता है। फिर किन्हीं दो तरंग श्रृंगों या दो तरंग गर्तों के बीच की जो दूरी दूरी होती है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है तरंग दैर्घ्य। किन्हीं दो तरंग श्रृंगों और तरंग गर्तों, श्रृंग होता है जो क्या है ऊपर उठा हुआ भाग होता है और गर्त होता है जो नीचे धसा हुआ क्या है भाग होता है, इसको हम गर्त कहेंगे और ऊपर उठा हुआ जो भाग है उसको हम क्या है श्रृंग कहेंगे। इनके बीच की जो क्या है दो, जैसे दो, ये दो शीर्ष है, इनके जो बीच की दूरी, इस तरह का ये क्वेश्चन है। इसको क्या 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 कहेंगे? तरंग धैर्य। उसको क्या है तरंग धैर्य कहेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, उच्च ज्वार और निम्न ज्वार आने का समय अंतराल कितना होता है? तो उसका जो अंतराल होता है वो होता है छः घंटे तेरह मिनट का। यहाँ से भी क्या है क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है। नेक्स्ट है सारागासो सागर। सारागासो सागर यानी कि क्या है, या इस तरह का भी आता है कि कहाँ पर स्थित है। तो ये जो है ये एक सागर है जो कि क्या उत्तरी अटलांटिक क्या है महासागर में स्थित है। विश्व में सर्वाधिक कोहरा कहाँ उत्पन्न होता है? ये होता है न्यू फाउंडलैंड में। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो है gulf stream, gulf stream plus और जो क्या है लेब्राडोर जो है जो धाराएं हैं वो क्या है आपस में मिलती है, ठंडी और गर्म धाराएं। और यहाँ पे क्या है इन दोनों के मिलन से क्या है अत्यधिक क्या है कोहरा उत्पन्न होता है। इसका प्रमुख कारण यही है, यहाँ पे क्या है गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर धारा का क्या है मिलन होता है। फिर है विश्व में सर्वाधिक कोहरा, अच्छा न्यू फाउंडलैंड हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से किस महासागर की धाराएं मौसमी है, यानी कि मौसम के अनुसार क्या है स्थिति बदलती रहती है। तो आप सभी जानते हैं वह है इंडियन ओशियन। वहाँ पे क्या है छः महीने जो क्या है स्थल से जल की ओर, छः महीने जल से स्तर की ओर हवाएं क्या है चलती है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नाइन्टी डिग्री ईस्ट कटक किस महासागर पर स्थित है और इसे किस नाम से जाना जाता है? इस तरह का भी क्वेश्चन आ सकता है। तो यह है हिंद महासागर में स्थित है नाइन्टी डिग्री ईस्ट जो कटक है, और इसको सेंट चोगस कटक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है विश्व का सर्वाधिक ज्वार कहाँ का सर्वाधिक सर, सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ आता है? सर्वाधिक यहाँ ऊंचा आएगा, सर्वा सबसे ऊंचा जो ज्वार कहाँ आता है? तो वो आता है फंडी की खाड़ी में। और अगर भारत की बात की जाए तो भारत में जो सबसे ज़्यादा जो क्या है ऊंचा जो ज्वार आता है वो आता है खंबात की खाड़ी में, खंबात की खाड़ी में, जो कि कहाँ पे है? गुजरात के साथ है। भारत में यहाँ पे क्या है? सर्वाधिक क्या ऊँचा ज्वार आता है। नेक्स्ट है, ज्वार उत्पत्ति किस कारण से होती है? ज्वार की उत्पत्ति किस कारण से होती है? तो इसका जो प्रमुख कारण है वो है चंद्रमा की जो ग्रेविटेशन फोर्स होती है। अगर सबसे ज़्यादा जिम्मेवार कौन सा क्या है, इस तरह का क्वेश्चन आता है कि ज्वार उत्पत्ति के लिए सबसे ज़्यादा अधिक जिम्मेवार क्या है, तो चंद्रमा आएगा। सूर्य के कारण भी आते हैं, लेकिन जो चंद्रमा का जो ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो क्या है, सूर्य से ज़्यादा है, क्योंकि जो चंद्रमा क्या है वो क्या है, पृथ्वी से अधिक निकट है, किसकी अपेक्षा? सूर्य की। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वाधिक लवणता कहाँ पाई जाती है? तो सर्वाधिक जो लवणता पाई जाती है वो पाई जाती है लेक वन तुर्की। लेक बॉन है यहाँ पे, थोड़ा कटिंग सी हुई है मेरे को, मेरे से, लेक वॉन ये तुर्की में है, ये लेक है। और यहाँ की जो लवणता है वो है 330 प्रतिशत, विश्व में सर्वाधिक है। फिर है कर्क और मकर रेखाओं पर भूमध्य रेखा की अपेक्षा क्या अधिक लवणता पाई जाती है? ठीक है, क्या पूछ रहा है कि भाई कर्क और मंगर मकर रेखाओं पर भूमध्य रेखा की अपेक्षा अधिक लवणता पाई जाती है, जबकि भूमध्य रेखा पर गर्मी अधिक है। भूमध्य रेखा पे क्या है? गर्मी अधिक है। भूमध्य रेखा रेखा पर लवणता के कम होने का कारण क्या है? तो यहाँ पे जो क्या है, कम लवणता होने का जो प्रमुख कारण है वो है अधिक वर्षा का होना, अधिक वर्षा का होना। आप सभी जानते हैं कि जो भूमध्य रेखा जो है वहाँ पे क्या है, I T C Z का क्या निर्माण होता है, और वहाँ पे क्या है, हवा हवा ऊपर उठती है, और वहाँ पे क्या है, प्रतिदिन क्या है, दिन को दोपहर को क्या है, वर्षा होती है, और फिर वर्षा होती है और उसके कारण क्या पे वहाँ पे क्या है जो है फ्रेश वाटर क्या है मिलता रहता है, जिसके कारण क्या है वहाँ पे जो क्या है लवणता कम पाई जाती है। लेकिन कर्क और मकर रेखाओं पे ऐसा कुछ नहीं है, इसीलिए जो उन क्षेत्रों पे क्या है वो लवणता अधिक पाई जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, विश्व की सबसे बड़े खारे पानी की और मीठे पानी की झील कौन सी है? इनमें से एक पूछ दिया जाता है, मैंने यहाँ पे दोनों ही लिखे हैं। तो जैसे कैस्पियन जो है सबसे बड़ी क्या है, खारे पानी की झील है, और सुपीरियर जो है सब, सबसे बड़ी क्या है, मीठे पानी की झील है। फिर है भारत के मालाबार तट पर स्थित लेंगुन को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत के जो मालाबार तट पे जो स्थित जो लेंगुन है उसको क्या कहा जाता है, कयाल, उसको कयाल के नाम से जाना जाता है, कयाल कहा जाता है भारत में। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आप सभी जानते हैं कि ग्रीनलैंड है। फिर है ऐसे स्थल क्षेत्र जिनके चारों ओर जल का विस्तार पाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है आइसलैंड, आइसलैंड कहा जाता है। जैसे ये ग्रीनलैंड है, इसके बाहर क्या है, चारों ओर क्या है, जलीय क्षेत्र का विस्तार है तो उसे क्या कहा जाता है? द्वीप कहा जाता है। उसी प्रकार से होता है, यानी कि जैसे ये हमारा स्थल क्षेत्र है और इसके बाद चारों ओर क्या है? जल हो तो उसे क्या कहा जाएगा? द्वीप कहा जाएगा ऐसे क्षेत्र को। नेक्स्ट है सागरीय जल में सर्वाधिक लवण कौन सा पाया जाता है? ये भी जो क्वेश्चन है वो बहुत बार पूछा गया है और कभी कभी पूछा जाता है कि क्रमबद्ध रूप से लिखो भाई कि ज़्यादा फिर कम फिर कम, तो उसमें जो है सर्वाधिक जो लवणता पा, वो पाया जाता है, वो पाया जाता है सोडियम क्लोराइड सत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत, फिर मैग्नीशियम क्लोराइड आता है, फिर जो है मैग्नीशियम सल्फेट आता है चार पॉइंट सात प्रतिशत और उसके बाद जो है वो कैल्शियम सल्फेट आता है तीन पॉइंट छः प्रतिशत। फिर नेक्स्ट है घोड़े के क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, घोड़े के नाल की प्रबल भित्ति को क्या कहते हैं? इसको जो कहते हैं वो कहते हैं एटॉल। वो क्या है? घोड़े के नाल की तरह होता है, ये प्रवाल भित्ति का एक प्रकार है। प्रवाल भित्तियों के रंग में हार्स होना, यानी कि उनका जब रंग उतरता जाता है या उनका रंग क्या है सफ़ेद हो जाता है, तो इस परिघटना को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कोराल ब्लीचिंग, यानी कि प्रवाल विरंजन होना उनका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, अठारह सौ बयालीस में किसने प्रवाल भित्तियों का वर्गीकरण किया था? तो ये किया था चार्ल्स डार्विन ने किया था, चार भागों में किया था। पहला है तटीय प्रवाल भित्ति, जो तट तटों के साथ जिसका क्या निर्माण होता है, फिर उससे आगे जो क्या है बैरियर रीफ या अवरोधक रीफ भी कहा जाता है, इसका जो आकार है वो सबसे बड़ा होता है, इस तरह का क्या इसकी शेप कुछ होती है। फिर एटॉल्स होती है जो क्या है घोड़े के नाल की तरह होती है, बिल्कुल इस तरह की। नेक्स्ट है फिर मूँगा द्वीप है। तो ये चार प्रकार है चार्ल्स डार्विन के अनुसार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निश्चित दिशा में प्रभावित होने वाली राशि को किस नाम से जाना जाता है? प्रभावित होने वाली जल राशि को किस नाम से जाना जाता जाता है? तो उसको जाना जाता है करंट के नाम से, धारा कहा जाता है उसको। नेक्स्ट है गल्फ स्ट्रीम किस महासागर की धारा है? यह किस महासागर की धारा है? उत्तरी अटलांटिक महासागर के सागर की है, मैक्सिको की खाड़ी के साथ साथ जो क्या है ये बहती है। और इसके खोजकर्ता जो है क्या है वो पंद्रह सौ तिरपन में इसकी जो खोज की थी वो की थी पोन्से डी लियोन ने। किसने की थी? पोन्से डो लियोन ने की थी। बाकी एक बात मैं यहाँ पे बता देना चाहूँगा, जो ये धाराएं है वो सारी पढ़ ले, क्योंकि इनमें से कभी कभी जोड़े भी आ जाते हैं मिलाने के लिए, और कभी कभी सीधी भी पूछी जाती है कि ये धारा कहाँ पे है। अब यहाँ पे तो मैं सारी धाराएं बता नहीं पाऊँगा, बहुत सारी हैं, पर मैं तो एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे बता दी। कौन से महासागर की आकृति अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? एस अक्षर की तरह। तो अगर आप देखेंगे तो अंध महासागर है, अगर हिंद और प्रशांत महासागर के देखेंगे तो उनकी जो आकृति वो त्रिभुजाकार है। तो ये भी जो क्वेश्चन बनता है।
नेक्स्ट है, महासागरीय नितल पर स्थित खड़े ढाल वाले संकीर्ण खाई जिसके तल में नदी प्रभावित होती है, उसे क्या कहा जाता है? महासागरीय नितल में, यानी कि महासागर के जो तल में है वो स्थित खड़े ढाल वाली संकीर्ण खाई, संकीर्ण खाई मतलब एक नैरो, नैरो खाई जिसके तल पे क्या है, नदी प्रभावित होती है, इस तरह से कुछ संकीर्ण होगी और इसके तल में क्या है भाई, नदी बह रही है, ये तल है, तो उसे क्या क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है अंत समुद्री केनियन, यानी कि सबमेराइन केनियन। उसके तल में क्या है, नदी बहेगी और संकीर्ण खाई होगी। ये भी जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बार क्या है एग्जाम में पूछा गया है। फिर नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, महासागरों में स्थित ऐसे पर्वत जिसके शीर्ष स्पाट होते हैं उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है गुयोट। उसे क्या कहा जाता है? गुयोट। अब मैंने पहले आपको बताया था कि ऐसे जो महासागरीय तल पर ऐसे क्या स्थलाकृति जिसका जो शीर्ष क्या है वो नुकीला होता है, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा था, कहते हैं समुद्री टीला। लेकिन जिसका जो क्या शिखर है वो नुकीला नहीं हो, उसका जो शिखर है किस तरह का हो, स्पाट हो, यानी कि पठार की तरह, उसको क्या कहा जाता है? गुयोट कहा जाता है। नेक्स्ट है, महासागरों की औसत गहराई कितनी है? महासागरों की औसत गहराई जो है वो है तीन हज़ार आठ सौ मीटर है, और अगर स्थलीय भागों की बात की जाए तो वो है आठ सौ चालीस मीटर। ये भी क्वेश्चन क्या है, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है और कई एग्जाम में पूछा जा चुका है। संसार की सबसे बड़ी जो स्थलाकृति है वो क्या है, कौन सी है? तो वो है मिड ओशनिक रिज है, मध्य अक्षांशीय जो कटक है। फिर है भूपृष्ठीय अवरदन सिद्धांत किसने दिया था? ये जो दिया था वो दिया था शेफर्ड ने, और ये जो सिद्धांत संबंधित है वो है केनियन उत्पत्ति से संबंधित है, केनियन की उत्पत्ति को समझाता है। ये भी काफ़ी बार जो क्या है एग्जाम में पूछा जा चुका है। पोकिल धारा सिद्धांत किसने दिया था? ये भी जो क्या है काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये डेली ने दिया था। ये भी क्या है समुद्री कैनियन की उत्पत्ति से संबंधित है, उसके उद्भव से संबंध से जुड़ा हुआ है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो है, किस भूवैज्ञानिक अवधि के दौरान महासागरों ने अपनी वर्तमान स्थिति प्राप्त की? यानी कि जो अभी प्रेजेंट स्थिति है महासागरों की, वो स्थिति कब क्या है प्राप्त की थी? वो की थी होलोसीन युग में। अगर आपने जोलॉजिकल टाइम स्केल पढ़ा होगा तो उसमें ये सब आता है। नेक्स्ट है महाद्वीपीय ढाल कॉन्टिनेंटल स्लोप का औसत जो ढाल है वो कितना है? तो इसका जो औसत जो ढाल है वो है चार डिग्री के आसपास। नेक्स्ट है महासागरों का आकार के अनुसार क्रमबद्ध रूप से लिखे, यानी कि महासागर आपके पास दिए गए हैं, आप जानते हैं पांच महासागर है, यहाँ पे चार ही चार है मैंने यहाँ पे नोट किया है। तो जैसे उसको क्या क्रमबद्ध रूप से लिखना है, जैसे आर्कटिक, हिंद, अटलांटिक और प्रशांत महासागर, इससे यानी कि छोटा बड़ा बड़ा फिर सबसे बड़ा। फिर है महासागरीय जल का औसत घनत्व कितना है? तो ये जो है वो है one point zero two seven eight gram centimetre.
नेक्स्ट है, किस सागर का घनत्व अधिक है और लवणता? तो सबसे अधिक जो घनत्व वाला जो सागर है वो है लाल सागर और सबसे अधिक लवणता वाला जो है वो है डेड सी, मृत सागर। यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या है अधिक लवणता पाई जाती है, जिसके कारण इसका नाम तभी यहाँ पे क्या डेड सी रखा गया है। नेक्स्ट है, महासागरीय जल के घनत्व को सबसे अधिक क्या प्रभावित करता है? महासागरीय जल का घनत्व घनत्व होता है गाढ़ापन, तो उसको क्या है सबसे अधिक जो क्या प्रभावित करता है वो करता है टेम्परेचर, डेंसिटी जिसको बोलते हैं, टेम्परेचर। नेक्स्ट है, अल नीनो धारा कहाँ पे स्थित है? अल नीनो तो आप सभी जानते हैं कि पेरू के साथ चलती है, पूर्वी प्रशांत महासागर की धारा है और इसकी जो प्रकृति है वो गर्म प्रकार प्रकृति की है। और एक दूसरी है वो है लाल नीनो, जो क्या है इसके विपरीत है और क्या है मानसून जो आता है भारत में उसको भी क्या है प्रभावित करती है। नेक्स्ट है, कौन सी दक्षिण हिंद महासागर की कौन सा द्वीप, कौन सा द्वीप सॉरी कौन सा, ये यहाँ पे सा है, कौन सा द्वीप दक्षिण हिंद महासागर को दो भागों में बांटता है? ये जो है मेडागास्कर द्वीप है। ये भी काफी बार क्या है क्वेश्चन में, एग्जाम में क्या है पूछा जा चुका है क्वेश्चन। मेडागास्कर जो द्वीप है वो क्या है हिंद महासागर, दक्षिण हिंद महासागर की धारा को जो क्या है वो दो भागों में बांटता है। फिर नेक्स्ट है ज्वार उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत है। यहाँ से भी जो क्या है हमेशा क्या है क्वेश्चन पूछा जाता है। अब की बार जो नेट जो दिसंबर का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, संतुलन सिद्धांत किसने दिया था भाई? सोलह सौ सतासी में आइजक न्यूटन पे। पर कुछ क्वेश्चन जो वहाँ पे वो दूसरी तरह से पूछा गया था, वहाँ पे कुछ इस तरह का पूछा गया था कि सोलह सौ सतासी में किसने गुरुत्वाकर्षण बल को क्या है ज्वार भाटा की उत्पत्ति का कारण माना। तो इस तरह का वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ से मैंने जब भी क्या है कोई एग्जाम दिया है एक ना एक क्वेश्चन क्या है जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट है प्रगामी तरंग सिद्धांत जो है वो जे बी जे बी यरी ने दिया था। फिर स्थैतिक तरंग जो सिद्धांत है वो आर ए हैरिस ने दिया था। फिर प्रगामी तरंग सिद्धांत जो है वो विलियम बेवेल ने दिया था। तो ये जो है वो चारों जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको क्या आप थोड़ा ठीक से याद रखें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, ऐसी कौन सी धारा जो शीतकाल में चलनी क्या है बंद हो जाती है? शीतकाल में बंद बंद कौन सी हो जाती है? हो जाती है हिंद महासागर की उत्तरी भूमध्य रेखा जो धारा है। आपको पता है हिंद महासागर की जो धारा है वो क्या सीजनल है, मौसम के अनुसार क्या परिवर्तित होती जाती है। फिर नेक्स्ट है ठंडी दीवार या शीत दीवार किससे संबंधित है? ये जो है वो गल्फ स्ट्रीम से संबंधित है और जो ये कहा जाता है वो बेंगुएला की धारा को कहा जाता है, लेकिन इससे क्या है जुड़ी हुई है ये। और इसको जो क्या है गल्फ स्ट्रीम को जो क्या है यूरोप का कंबल भी कहा जाता है। गल्फ स्ट्रीम जो है उसको यूरोप का कंबल भी कहा जाता है, गर्म धारा है ये।
शीत धारा के नाम से किसे जाना जाता है? यही जो मैं यहाँ पे बोल रहा था, यह है बेंगुएला की धारा। फिर है समुद्र में वैश्विक परिवर्तन लाने के लिए क्या उत्तरदायी है? ये जो क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत बारी क्या है एग्जाम में पूछा जा चुका है। मैं भी बहुत सारे एग्जाम दिया हूँ और कईयों सारे एग्जाम में जो क्या है ये जो क्वेश्चन है वो देखा हूँ। समुद्र तल में वैश्विक परिवर्तन लाने के लिए क्या उत्तरदायी है? वो है सुस्थिति, सुस्थिति। नेक्स्ट है समुद्र लहर कहाँ से ऊर्जा प्राप्त करती है? समुद्रों में जो लहरें चलती है वो कहाँ से भाई क्या है एनर्जी प्राप्त करती है? वो करती है विंड से, एनर्जी हवाओं से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, किन किनारों पर प्लेट, किन किनारों पर या किन प्लेट किनारों पर सुनामी उत्पन्न होती है? ये होती है अभिसारी प्लेटों के किनारों पे, अभिसारी प्लेट जो किनारे होते हैं वहाँ पे क्या सुनामी जो क्या है उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है विश्व में सर्वाधिक जो क्या है चौड़ा महाद्वीपीय मंगन तट कहाँ पे पाया जाता है? ये पाया जाता है उत्तरी ध्रुव सागर में। नेक्स्ट जो है लास्ट क्वेश्चन जो है समुद्री खोजों का जन्मदाता किसे माना जाता है? किसे माना जाता है? तो इसको जो है ये जो माना जाता है, ये माना जाता है चैलेंजर अभियान को। चैलेंजर अभियान चला था अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर के बीच, जो कि कैप्टन जॉर्ज नरेश के नेतृत्व में हुआ था। किस कैप्टन जॉर्ज नरेश के नेतृत्व में। इसके जो सहयोगी रहे थे वो रहे थे बीबिल थॉम्पसन, थॉम्पसन रहे थे, जॉन मरे रहे थे, जॉन यूकागन रहे थे, हेनरी मोसले रहे थे। नेक्स्ट है एक क्वेश्चन और है fifty one, depth of sea, depth of sea जो है पुस्तक जो लिखी थी वो लिखी थी बीबिल थॉम्पसन ने। डेप्थ ऑफ द ओशियन जो है वो जॉन मरे ने लिखी थी। डेप्थ ऑफ अर्थ जो है वो आर ए डेली ने लिखी थी। एक जैसे थोड़े से क्वेश्चन है, एक जैसे लगते हैं तो इसको थोड़ा अच्छे से देख लें। बाकी जो है ये हमारे यहाँ पे क्या है फिफ्टी वन जो क्वेश्चन क्या है कंप्लीट होता है। बाकी इसके अतिरिक्त जो है आप थोड़ा ओशनिक करंट्स को देख लें कि कौन सी करंट कहाँ पे चलती है, किस गर, कौन सी गर्म है और कौन सी ठंडी है। थोड़ी आइसलैंड जो है वो देख ले तो कौन सा द्वीप कौन से महाद्वीप में है ये थोड़ा देख लें, और सीमांत सागर वगैरह और ओशनिक जो रिसर्च है वो थोड़ा देख लें। और बाकी जो है ओशनिक जो डिपोजिशन से भी क्या है कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है वो भी थोड़ा आप देख लें। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो साथियों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.